Hello friends, welcome to golden career. RRB को जो पार्ट बी के अलाउंसेस थे वो अभी तक लागू नहीं हुए थे। बहुत सी RRBs में बीते कुछ दिनों में इस मार्च के मंथ में बहुत सी RRBs में जो पार्ट बी के अलाउंसेस हैं, जैसे आपका हॉल्टिंग होता है या आपका ट्रांसफ़र पे कितनी कंपनसेशन मिलेगी, आ, आपका जो पेट्रोल है उसका क्या होगा, न्यूज़पेपर, इंटरटेनमेंट, जो भी अदर चीज़ें होती हैं उन अलाउंसेस में, या फिर लीज़ हो गया, आपको क्या मिला क्या नहीं मिला, जो रीजनल रूरल बैंक्स हैं उनको क्या मिला क्या नहीं मिला, लगभग लगभग तस्वीर क्लियर हो गई है। एंड डेफिनेटली अलाउंसेस जो हैं उसमें कुछ भी बढ़ोतरी नहीं की गई है। एंड एक हिसाब से बोलें तो ऑल अलाउंसेस, सभी तरह के जो अलाउंसेस हैं वो कट कर दिए गए हैं। आपका लोकेशन अलाउंस हो गया जो इलेवंथ बाइपार्टाइट में मिला था, लर्निंग अलाउंस हो गया जो मिला था, आ, वो भी यहाँ पर नहीं दिया गया है RRBs के लिए। तो डेफिनेटली एक अच्छी खबर नहीं है। जो कॉमर्शियल बैंक्स हैं वहाँ पर ये सब है। इवन एनपीएस का कंट्रीब्यूशन जो चौदह परसेंट होना है एम्प्लॉयर की तरफ से, उसके बारे में भी कोई बात यहाँ पर नहीं की गई है। तो इस वीडियो में उसी के बारे में हम देखेंगे। यहाँ पर हमारे पास दो बैंक की डिटेल है। एक आपकी होगी मध्य प्रदेश ग्रामीण बैंक जो कि आपकी एमपी की है, एक आर्यवर्त बैंक जो कि आपकी यूपी की है। इन दोनों की हमें यहाँ पर डिटेल मिली है, तो ये हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, ये आप देखिएगा। लेकिन चूंकि अब अलाउंसेस तो उतने बढ़े नहीं हैं फिलहाल, अगर आप अपनी सैलरी को बढ़ाना चाहते हैं तो JAIIB आप क्लियर कर सकते हैं। आपको इसके लिए एक एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट मिलता है, साथ में प्रमोशन के लिए एक साल पहले आप एलिजिबल हो जाते हैं। तो Olive Board का ये कोर्स है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं आप। फोर्टी परसेंट का यहाँ पर आपको लॉन्चिंग ऑफर मिल रहा है। कोड LAUNCH जब आप यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको ये ऑफर मिलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, एक बार ज़रूर आप चेक करिए। फ्री में एक मॉक टेस्ट देके देखिए, फ्री में कुछ उनकी वीडियोस देखिए। अगर आपको कोर्स अच्छा लग रहा है तो ही आप ज्वाइन करिए। एक सौ दस से ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स यहाँ पर मिलते हैं, पंद्रह से ज़्यादा मॉक टेस्ट, और जो भी तीन पेपर होते हैं JAIIB की वो सारे कवर हैं। साथ में वीकली लाउड जो है लाइव जो है वो डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होते हैं। और यहाँ पर CAIIB की रिटेल बैंकिंग के बारे में बात करें तो कंप्लीट बैच है, फोर्टी ज़्यादा वीडियोज़ हैं, पीडीएफ क्लास नोट्स हैं और real life examples and short tricks देखिए आपको यहाँ पर समझाया गया है। जब वीडियो में दिए गए लिंक पर आप क्लिक करेंगे और वहाँ पर email ID, password, phone number डालकर रजिस्टर करेंगे तो कुछ ऐसे ओपन होगा पेज। यहाँ आप सब्सक्राइब नाउ पर जब क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप CAIIB को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कूपन कोड लॉन्च यूज़ कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको JAIIB को क्लियर करना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही JAIIB का भी लिंक दिया गया है, उसको आप ओपन यहाँ पर कर सकते हैं। दोनों भी एग्जाम के लिंक्स दिए गए हैं, एक बार ट्राई जरूर करिएगा। अब हम बात करते हैं अलाउंसेस की, तो ये मध्य प्रदेश ग्रामीण बैंक है जिन्होंने ये अपने जो अलाउंसेस हैं पार्ट बी के वो अप्रूव किए हैं। बेसिकली हॉल्टिंग अलाउंस मतलब भाई आप किसी ए ब्रांच में पोस्टेड हैं, आपको ड्यूटी के लिए किसी और ब्रांच में भेज दिया जाता है, कहीं और ड्यूटी के लिए भेज दिया जाता है, तो आप जो वहाँ पर रुकते हैं, काम करते हैं, उसके लिए आपको मिलता है हॉल्टिंग अलाउंस। अभी तक की हम बात करें तो मोस्टली ब्रांचेज रूरल एरिया में हैं, तो उसी को लेकर के बात करते हैं। अभी तक चार सौ पच्चीस रुपये यहाँ पर था एंड अब जो है वो बढ़कर बारह सौ हो गया है। लेकिन इस अलाउंस से कितना फ़ायदा है? कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपको अपनी ब्रांच से किसी और ब्रांच आपको कितनी बार भेजा जाएगा? साल में दो, चार, छः बार, इससे ज़्यादा तो नहीं भेजा जाएगा। जो मेन अलाउंसेस थे उनको जो है यहाँ पर कोई भी उनके बारे में डिस्कशन नहीं किया गया है। हाँ, क्लरिकल के केस में आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस जो अभी तक नहीं मिलता था, जो कि सैलरी का पार्ट था, वो यहाँ पर आपको मिलने लगा है छः सौ रुपये पर मंथ, प्लस उस पर जो भी एप्लीकेबल डीए होगा वो क्लर्क को ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पर अलाउंसेस की बात करें यहाँ पर तो फिलहाल इसमें यही है कि हॉल्टिंग अलाउंस बढ़े हैं। और जब आपका ट्रांसफ़र होता है, ट्रांसफ़र जब आप रिक्वेस्ट लेके ट्रांसफ़र लेते हैं ना, वो वाला ट्रांसफ़र नहीं, रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र पे आपको कुछ नहीं मिलता है। जब बैंक अपनी मर्जी से आपका ट्रांसफ़र कर देती है, जिसको हम बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड पे आपका ट्रांसफ़र कर देती है, तो उस केस में जो अभी तक आपको एक लमसम अमाउंट मिलता था छः हज़ार रुपये का, वो बढ़कर आप ऑफिसर स्केल थ्री तक पच्चीस हज़ार रुपये हो गया है। और क्लर्क के केस की बात करें तो क्लर्क में जो हॉल्टिंग थी वो तीन सौ रुपये थी, वो अब बढ़कर जो है छः सौ पचहत्तर रुपये हो गई है। अदर और जो ऑफिस अटेंडेंट थे जो आपके क्लर्क से नीचे पोस्ट पे आते हैं, जिनकी दो सौ रुपये थी, वो बढ़ के अब तीन सौ पचहत्तर रुपये हो गई है। अब कंपनसेशन क्या मिलेगा ट्रांसफ़र पर, तो उसके रेट दिए गए हैं कि आपका कितना ऑफिस असिस्टेंट को तीन हज़ार किलो पे आ, कितना मिलेगा। अगर मैरिड पर्सन है तो उनको थ्री थाउजेंड के जी का मिलेगा, अगर आप अनमैरिड हैं तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड के जी का मिलेगा। और सेल्फ डिक्लेरेशन पे आठ सौ रुपये जो अभी तक थे वो बढ़कर जो है ग्यारह सौ रुपये हो गए हैं। एंड विद रिसिप्ट जो पहले भी आठ सौ था वो बढ़ के अब अगर आप रिसिप्ट प्रोड्यूस करते हैं तो आपको सोलह सौ पचास रुपये मिलेंगे कंपनसेशन अगर आपका ट्रांसफ़र होता है तो। बस इतना सा अलाउंस है, इसके बारे में कोई बात नहीं की। सेम चीज़ यहाँ पर अगर हम दूसरी बैंक का सर्कुलर लें, आर्यवर्त बैंक का, तो यहाँ पर भी हॉल्टिंग अलाउंस जो था वो हम चार सौ पच्चीस रुपये से बढ़ के कितना हो गया है, आपका बारह सौ रुपये हो गया है, यही है। और ट्रांसफ़र का कंपनसेशन जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये हो गया है। बेसिक सी बात जो है इतनी ही है। एंड क्लरिकल की अगर हम बात करें तो सेम ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस लागू हो गए हैं यहाँ पर छः सौ प्लस डी ए। एंड यहाँ पर भी तीन सौ रुपये का ऑफिस असिस्टेंट के केस में तीन सौ का जो हो गया है आ, वो यहाँ पर छः सौ पचहत्तर रुपये और ऑफिस अटेंडेंट के केस में दो सौ रुपये का तीन सौ पचहत्तर रुपये हो गया है। ऑफिस असिस्टेंट को वही तीन हज़ार के जी बाई ट्रेन जो भी है उतना आपको यहाँ पर मिलेगा। एंड जो आठ सौ रुपये था सोलह सौ पचास ग्यारह सौ रुपये, बस इतनी ही चीज़ है। सभी आर आर बीज़ में ऑलमोस्ट सेम चीज़ की गई है, किसी में भी कोई फ़र्क यहाँ पर नहीं है। अब यहाँ पर लॉस क्या हुआ है, एन पी एस जो कि मंथली कॉन्ट्री, ये सब ट्रांसफ़र कितना होगा यार, पाँच साल सात साल में एक बार ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। एंड तीन साल में एक बार चलो हो जाएगा। हॉल्टिंग कितनी साल में दो चार बार, कोई मतलब नहीं है। एनपीएस जो कि मंथली आपका कटता है उसमें एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन चौदह परसेंट होना चाहिए, जो कि अभी दस परसेंट चल रहा है, इसके बारे में कोई बात नहीं की गई है। ऑफिसर्स की यहाँ पर हम अगर सैलरी की बात करें तो रूरल ब्रांच में अधिकतर पोस्टेड हैं, सात सौ रुपये पर मंथ का इस बाईपार्टाइट में लोकेशन अलाउंस जो है वो अप्रूव हुआ था, वो भी नहीं दिया गया है। एंड अगर हम बात करें एक और अलाउंस इंट्रोड्यूस हुआ था जिसको हम बोलते हैं लर्निंग अलाउंस, ठीक है, वो आपका छः सौ रुपये था प्लस इस पर डी ए एप्लीकेबल था। तो टोटल अगर हम यहाँ पर मंथली लॉस की बात करें तो जब आप पहली बार बैंक ज्वाइन करते हैं आपकी बेसिक छत्तीस हज़ार रुपये होती है। अगर इस हम छत्तीस हज़ार रुपये का चार परसेंट निकालें तो बहुत ही मोटा सा मैं जोड़ूँ तो बारह सौ पचास रुपये के आसपास, बहुत ही राउंड फिगर ले रहा हूँ, हो गया ये सात सौ रुपये आपका लोकेशन अलाउंस है। चार परसेंट क्यों, एन पी एस कॉन्ट्रीब्यूशन जो कि दस परसेंट मिल रहा है हम लोग को, चौदह परसेंट मिलना चाहिए, वो चार परसेंट का लॉस, सात सौ रुपये लोकेशन अलाउंस का और छः सौ रुपये आपका लर्निंग अलाउंस का। छः सौ रुपये पे डी ए भी तीस परसेंट हम मान लें तो भी एक सौ अस्सी रुपये इस पर जो है डी ए।
ये अगर आप जोड़ लें तो आपका कितना हो गया, देखिए छः छः बारह एक तेरह और पच्चीस सौ पचास और डेढ़ सौ भी मान लीजिए छब्बीस सत्ताईस सौ, यानी सत्ताईस सौ रुपये से तीन हज़ार रुपये के आसपास का मंथली यहाँ पर हमें लॉस हो रहा है, जो कि basically learning allowance, location allowance और एनपीएस सारे के सारे सैलरी के पार्ट होने चाहिए थे, लेकिन वो रीजनल रूरल बैंक्स में नहीं दिए जा रहे हैं। एक प्रकार से गवर्नमेंट की तरफ से या फिर बोलें स्पॉन्सर बैंक की तरफ से जो भी हैं, जहाँ से भी आपका अप्रूवल आ रहा है, वहाँ से एक भेदभावपूर्ण यहाँ पर व्यवहार है। एंड सैलरी का पार्ट भी सेम नहीं है, बाकी न्यूज़पेपर का कितना है, एंटरटेनमेंट कितना है, पेट्रोल कितना मिलता है, लीज नहीं मिलती है, फ़ोन का कितना है, ये सब चीज़ें छोड़ दे रहे हैं, लेकिन सिर्फ सैलरी के पार्ट में भी इतने का यहाँ पर लॉस हो रहा है। रीज़न क्या है? रीज़न एक ही है, रीजनल रूरल बैंक के जो यूनियंस हैं आ, उनको इन सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं है, कोई बहुत बड़ा एजिटेशन नहीं होता है, होता भी है तो सपोर्ट नहीं है। एक यूनियन दूसरे यूनियन को यहाँ पर आ, बस एक दूसरे में ही होता रहता है कि इन्होंने ये किया, उन्होंने वो किया। एंड स्टाफ में भी यूनिटी ना के बराबर है। कोई चीज़ अगर कोई इनिशिएटिव होता भी है तो इसमें स्टाफ का सपोर्ट नहीं आता है। इस तरह से लॉस पे ही जाते रहेंगे। अब जो लोग बेटर है कि State Bank of India clerk में हो रहे हैं या फिर कमर्शियल बैंक में किसी Bank of Baroda, Punjab National Bank में क्लर्क में हो रहे हैं, पीओ में हो रहे हैं तो बहुत बेहतर है। इवन क्लर्क में भी हो रहे हैं तो बेहतर यही होगा कि पहले आप जो है वहाँ पर अपना ज्वाइन कर लें एज ए क्लर्क, वहाँ पर प्रमोशन भी आपका जल्दी है। अगर आपको मतलब ग्रोथ चाहिए, सैलरी चाहिए और आपको जल्दी प्रमोशन चाहिए तो डेफिनेटली आप कमर्शियल बैंक में जाएं। रीजनल रूरल बैंक में सिर्फ और सिर्फ आपका लॉस ही होना है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को और लोगों के साथ शेयर जरूर करिएगा एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Olive Board का लिंक दिया है, एक बार चेक जरूर करिएगा। Thank you and all the very best for your future.